So yes, welcome to electrical department. आज के इस वीडियो में एक न्यू जॉब वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं जो कि आ रहा है tata की तरफ से। tata की तरफ से डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें 2023 के पास आउट कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। ये जो वैकेंसी निकाली गई है tata टेक्नोलॉजी की तरफ से निकाली गई है डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की पोस्ट के लिए, जिसमें आपका सैलरी जो होगा वो 2.3 LPA से 3.2 LPA। इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, आपका जॉब रोल को क्या होने वाला है, जॉब लोकेशन क्या होगा, आपको सैलरी क्या मिलेगा, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। tata की तरफ से एक बार फिर से काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए कि tata कंपनी ज्वाइन करने का। आप लोगों को tata कंपनी के बारे में पता होगा, काफ़ी अच्छी कंपनी है। डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का पोस्ट होने वाला है। सभी कैंडिडेट इसमें एलिजिबल होंगे जो डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल ब्रांच के हैं। अगर आप डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल ब्रांच के नहीं हैं तो वीडियो को आप स्किप करके लाइक करके जा सकते हैं। अपना कमेंट आप आपका जो भी ब्रांच है वो कमेंट में आप लिख, आप लोग कमेंट कर दीजिए। अगली जो वैकेंसी आएगी आपसे ही रिलेवेंट होगा। तो चलिए अब देखते हैं क्या क्या इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें दी गई हैं। पहले भी मैंने आपको कई बार बताया है कि जो tata कंपनी है इसकी जो वैकेंसीज आती है वो दो तीन जगहों पर देखने को मिल जाती है। सबसे पहले tata कंपनी जो वैकेंसीज निकालती है वो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा, जो कि वहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर जो वैकेंसीज निकाली जाती है वो हायर लेवल का होता है, यानी कि डिप्लोमा वालों के लिए नहीं होता है। बाकी जो डिप्लोमा ट्रेनिंग के जो डिप्लोमा ट्रेनिंग की वैकेंसी होती है, जो फ्रेशर कैंडिडेट को हायर करती है कंपनी, उस टाइप की वैकेंसी आपको नौकरी डॉट कॉम पर या फिर लिंक्डइन पेज पर देखने को मिल जाएगा। तो ये वैकेंसी निकाली गई है लिंक्डइन पेज पर tata की तरफ से। यहाँ पर देख सकते हैं Bhavna Yadav, associate talent acquisition at Tata technology, यानी कि इस tata टेक्नोलॉजी में एचआर हैं, इनकी तरफ से ये वैकेंसीज पोस्ट की गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वैकेंसीज निकाली गई है डीईटी इलेक्ट्रिकल 2023, यानी कि डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की पोस्ट के लिए केवल यहाँ पर इलेक्ट्रिकल वालों के लिए वैकेंसी है। यहाँ पर आपको बता दें एक हफ्ते पहले ही, सात दिन पहले ही इसमें डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की ही पोस्ट के लिए मैकेनिकल वालों के लिए वैकेंसी थी, लेकिन यहाँ पर अभी इलेक्ट्रिकल वालों के लिए वैकेंसी चल रही है। रोल आपका क्या होने वाला है, डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का रोल होगा। जॉब लोकेशन की बात करें तो tata टेक्नोलॉजी कंपनी पूरे इंडिया में जहाँ भी है वहाँ पर आपका जॉब लोकेशन हो सकता है, यानी कि पैन इंडिया आपका जॉब लोकेशन होगा। जो 2023 के पास आउट कैंडिडेट हैं वही इसमें एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, ठीक है। और ये वैकेंसी जो है केवल फ्रेशर कैंडिडेट के लिए है। अगर आपके पास इसमें एक्सपीरियंस है तो आप इसमें एलिजिबल नहीं हैं, अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं क्वालिफिकेशन में डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अलावा कुछ एकेडमिक क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए। और यहाँ पर देखिए अप्लाई लिंक दिया गया है, इस लिंक पर क्लिक करके आप इस फॉर्म को भर के अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसमें अप्लाई करते अप्लाई कैसे करेंगे, इसके बाद बात करेंगे कैसे इस पर सिलेक्शन प्रोसेस है, कहाँ से क्वेश्चंस आते हैं, आपका सैलरी क्या मिलने वाला है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही आप अप्लाई लिंक पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं tata टेक्नोलॉजी DET इलेक्ट्रिकल की वैकेंसीज़ हैं। इसमें आपका जो वर्क होगा, क्या वर्क होने वाला है आपका इस कंपनी में, तो यहाँ पर सारी चीज़ें दी गई है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। डायरेक्ट हम चलते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तरफ। तो देखिए आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। इसके अलावा टेंथ और ट्वेल्थ में आपके पास सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। कोई भी ईयर गैप यानी कि टेंथ ट्वेल्थ के बाद अगर आपने गैप किया है तो आप इसमें एलिजिबल नहीं है। कोई भी ईयर गैप नहीं होना चाहिए और कोई भी बैकलॉग नहीं होना चाहिए। वनली इसमें दो हज़ार तेईस के पास आउट कैंडिडेट इस एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। डेजिग्नेशन यानी कि आपका जो पोस्ट होने वाला है वो डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का होगा। यहाँ पर candidate name, contact number, email ID, ये सब बेसिक चीज़ें हैं, आप लोग इसमें फिल कर देंगे। फिल करने के बाद इसमें आपका ब्रांच इलेक्ट्रिकल यहाँ पर अदर भी दिया गया है, लेकिन यहाँ पर जो वैकेंसी निकाली गई है केवल इलेक्ट्रिकल वालों के लिए है। तो अगर आप अदर ब्रांच से हैं तो आप अदर पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। हो सकता है आपके पास कंपनी की तरफ से रिवर्ट आ जाए अगर उनको रिक्वायरमेंट होगा। केवल इसमें देखिए हाँ वहाँ पर दिया गया था दो हज़ार तेईस, लेकिन इसमें दो हज़ार तेईस और दो हज़ार बाईस वाले भी एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। एक्टिव बैकलॉग नहीं होना चाहिए, आप लोग यहाँ पर नो पर क्लिक कर देंगे। करंट एड्रेस आपको फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर कई लोगों के मन में सवाल आता है कि रिज्यूम यहाँ पर कैसे हम अटैच करें। तो रिज्यूम अटैच करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, आप अपने रिज्यूम को गूगल ड्राइव में जाकर सेव करेंगे। वहाँ से गूगल ड्राइव में जब आप जाकर वहाँ पर सेव करेंगे, उसके बाद यहाँ पर वहाँ से आप लोग लिंक वहाँ पर आ जाता है ऑप्शन लिंक वहाँ से प्राप्त करने का, तो उस पीडीएफ का लिंक यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है और सबमिट पर क्लिक करेंगे तो इस वैकेंसी के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। अब बात करते हैं इसमें आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। देखिए सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले आप इसमें अप्लाई करेंगे तो आपका रिज्यूम जो है वो शॉर्ट लिस्टेड होगा। रिज्यूम शॉर्ट लिस्टेड के बाद इसमें आपका एप्टीट्यूड टेस्ट होगा। एप्टीट्यूड टेस्ट में रीजनिंग के क्वेश्चन हो सकते हैं, मैथ के और इंग्लिश के क्वेश्चन और भी सब्जेक्ट के क्वेश्चन मिक्स हो सकते हैं। सभी क्वेश्चन जो होंगे वो एमसीक्यू बेस्ड होंगे। इसके बाद आपका एक टेक्निकल इंटरव्यू होगा या फिर टेक्निकल का टेस्ट भी हो सकता है। इंटरव्यू जो होगा या फिर इलेक्ट्रिकल का जो टेस्ट होगा उसमें आप डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में जो भी सब्जेक्ट पढ़े होंगे उसी से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। इसके बाद इसमें एक इंटरव्यू होगा, एच आर राउंड इसमें इंटरव्यू होगा। ठीक है, तो ये इसका सिलेक्शन प्रोसेस है। तो आप लोग सबसे इंपॉर्टेंट पहला चीज़ इसमें क्या है आप लोग सोच सकते हैं। पहला चीज़ है इसमें आपका रिज्यूम। तो अपना रिज्यूम जो है थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाइए ताकि इसमें कंपनी आपका रिज्यूम जो है वो शॉर्ट लिस्टेड करे और आगे के प्रोसेस के लिए आप एलिजिबल हों। अब बात करें इसमें सैलरी का, तो इसमें जो आपका सैलरी है वो 2.3 LPA से 3.2 LPA तक हो सकता है। स्टार्टिंग सैलरी की बात करें तो इसमें आपका स्टार्टिंग सैलरी जो होगा तो तेईस हज़ार से चौबीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी देखने को मिल जाएगा। tata कंपनी इतना सैलरी प्रोवाइड करती है और जब आपका ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा तो इसमें आपका जो सैलरी होगा वो 3.2 LPA हो जाएगा। तो काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी है आप लोगों को लिए डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल के जो भी स्टूडेंट्स इसमें ज्वाइन करने का। तो रिज्यूम के लिए थोड़ा सा आप लोग रिज्यूम को एक ही रिज्यूम कभी भी मत हर जगह नहीं अपलोड करना चाहिए।
इसमें जो जो चीज़ें रिक्वायरमेंट है यहाँ पर आप देखेंगे, जैसे कि यहाँ पर देखिए इनका जॉब रोल क्या है उसको आप देखेंगे क्या क्या चीज़ें इसमें दिया गया है। इसके बाद इनसे रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं अपने रिज्यूम में ज़रूर मेंशन करें ताकि आपका रिज्यूम शॉर्टलिस्टेड हो। तो इसी प्रकार से टेक्निकल फील्ड जॉब अपडेट पाने के लिए इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी आप किस ब्रांच से हैं अपना ब्रांच कमेंट कर सकते हैं ताकि जो नेक्स्ट वैकेंसी आएगी आपसे रिलेवेंट होगा। अगर आपके मन में इस वैकेंसी के रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं, या फिर डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग tata की तरफ से जो है इसके लिए एक अलग से WhatsApp GROUP बनाया गया है, ग्रुप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप लोग ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। जो भी क्वेरी होगा वहाँ पर भी आप डिस्कस कर सकते हैं। बिल्कुल वहाँ पर कोई भी फेक वैकेंसीज नहीं आपको देखने को मिलेगी, नहीं कोई फेक डिस्कस होगा, जो भी होगा सब जेन्युइन होगा। तो आप लोग WhatsApp GROUP जरूर से ज्वाइन कर लीजिए। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।